हेलो एवरीवन, मैं आपकी होस्ट अनन्या और आप देख रहे हैं वंडरफुल गार्डन। तो दोस्तों, आज की वीडियो unboxing video होने वाली है क्योंकि मैंने plant Orbit से कुछ सैकुलेंट्स मंगाए थे। कौन कौन से प्लांट्स मंगाए हैं और कितने रेंज में ये मुझे पड़े हैं तो आपको स्क्रीन पे नाम समेत इनके रेट भी आपको दिखाई देते रहेंगे। और दोस्तों, इसका जिनसे ये प्लांट मैंने मंगाए हैं उनका फ़ोन नंबर भी मैं आपको स्क्रीन पे डाल दूँगी या डिस्क्रिप्शन में इनका नंबर मैं आपको ऐड कर दूँगी, आप वहाँ भी देख सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों इसकी पैकिंग की। आप देख सकते हैं पैकिंग इन्होंने काफ़ी अच्छी की है और प्लांट्स काफ़ी अच्छे रहे, उन्हें अच्छे से ऑक्सीजन मिलती रहे, इसीलिए उन्होंने देखिए जो बॉक्स है उसमें होल भी छोड़े हैं जिससे कि हमारा प्लांट अच्छे से ऑक्सीजन लेता रहे और प्लांट हमारा ख़राब ना हो। काफ़ी ये चीज़ मुझे अच्छी लगी और plant Orbit से मैं पहली बार प्लांट मैं परचेस करी हूँ, लेकिन अभी तक प्लांट आपके सामने ही मैं खोल करके दिखाऊंगी कि कैसे मेरे प्लांट निकले हैं या किस तरीके के उन्होंने मुझे प्लांट भेजे हैं। ऐसे तो सैकुलेंट्स काफ़ी महंगे पड़ते हैं, लेकिन कुछ कुछ वेबसाइट ऐसी हैं जहाँ पे हमें बहुत ही चीपेस्ट प्राइस पे सैकुलेंट्स काफ़ी सस्ते रेंज में मिल जाते हैं। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को लास्ट तक देखें। तो आइए दोस्तों अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। बॉक्स को खोल लिया है और अब देखते हैं कि इसमें कौन-कौन से हमारे प्लांट्स निकलते हैं। काफ़ी अच्छे से इन्होंने न्यूज़पेपर में प्लांट को कवर करके और एक टिश्यू टिश्यू पेपर में भी कवर करके एक साथ दो प्लांट रखे हुए हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं ये है ग्रैप्टोपेटालम्स और ये पड़ा है मुझे एटी नाइन रुपीज़ का और काफ़ी अच्छी इसकी कंडीशन लग रही है। कुछ लीफ इसकी निकल चुकी हैं, लेकिन इनकी तो लीफ भी बहुत आराम से ग्रो हो जाती हैं। दूसरे टिश्यू पेपर अब खोल के देखते हैं दोस्तों इसमें हमारा कौन सा प्लांट निकलता है। तो दोस्तों इसमें निकला है हमारा ग्रीन जेली बीन्स प्लांट, जो कि मुझे फोर्टी नाइन रुपीज़ का पड़ा है और ये भी काफ़ी अच्छी कंडीशन में लग रहा है। हालांकि प्लांट थोड़ा छोटा है लेकिन काफ़ी अच्छी कंडीशन में मुझे ये मिला है, तो I am so happy, मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि बेशक थोड़ा छोटा है प्लांट लेकिन कोई बात नहीं, ज़्यादा महंगा भी नहीं पड़ा ये हमें, नहीं तो सैकुलेंट्स तो वैसे भी बहुत ज़्यादा महंगे पड़ जाते हैं। और दोस्तों इसमें नीचे से भी बहुत छोटे-छोटे से देखिए आप देख सकते हैं, बहुत पास करके मैं दिखा रही हूँ, नीचे से भी इसमें न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो रही है थोड़ी-थोड़ी, लेकिन अगर हम इनकी ही केयर कर लेंगे तो ये काफ़ी ज़्यादा बंचेस में फैल जाते हैं। तो अब थोड़ी सी दिक्कत हो रही है क्योंकि दोस्तों एक हाथ में कैमरा है और दूसरे हाथ से मैं इनको ओपन सही से नहीं कर पा रही हूँ। तो अब हम निकालते हैं अपना तीसरा प्लांट। इसमें भी शायद लग रहा है मुझे कि एक साथ दो प्लांट आए हुए हैं, इन्होंने लगभग एक साथ दो दो प्लांट रखे हुए हैं। मैं अपने बेटे से इन प्लांट्स को खुलवा रही हूँ क्योंकि मेरे हाथ में कैमरा है तो एक हाथ से नहीं हो पाता। तो देखिए दोस्तों इसमें निकल रहा है मेरा कौन सा प्लांट। लगभग दो प्लांट मेरे निकले हैं और वो काफ़ी अच्छी कंडीशन में है।
नहीं तो कितना ऐसा होता है दोस्तों आते आते प्लांट्स हमारी कंडीशन ज़्यादा ही ख़राब हो जाती है। ये भी देखिए कितना ब्यूटीफुल और प्यारा सा प्लांट है। इस प्लांट का नाम है चेन सीडम प्लांट और ये मुझे पड़ा है सेवेंटी नाइन रुपीज़ का। दोस्तों, इन प्लांट्स की ज़्यादा हमें केयर करनी नहीं पड़ती। उसी टिश्यू पेपर में निकला है मेरा लक्ष्मी कमल प्लांट। ये भी काफ़ी अच्छी कंडीशन में है। दोस्तों, ये मुझे फोर्टी रुपीज़ का पड़ा है। लक्ष्मी कमल भी काफ़ी हार्डी सैकुलेंट्स होता है। इन प्लांट्स को बस हमें सोइल अच्छी देनी होती है, बाकी तो ये बहुत आराम से ग्रो करते रहते हैं। अब देखते हैं दोस्तों हमारा कौन सा प्लांट निकला है। तो ये है एचिवेरिया ब्लू, ये पड़ा है मुझे सिक्सटी नाइन रुपीज़ का और काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत प्लांट है ये। दोस्तों इतना ये कैमरे में प्यारा नहीं लग रहा, ये जितना रियलिटी में देखने में सुंदर लग रहा है। इसकी जो ऊपर की टिप है वो एकदम से रेड है और बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। हालांकि मेरी ऊपर की नोड ये टूटी हुई है, लेकिन अगर मैं इसे सिंपली सोइल में भी रख दूंगी तो ये आराम से सर्वाइव हो जाएगा। प्लांट काफ़ी अच्छी हेल्दी कंडीशन में है। नीचे से भी इसमें छोटे-छोटे से इसके बेबी प्लांट्स निकल रहे हैं। देखते हैं दोस्तों हमारा कौन सा प्लांट निकलता है। तो दोस्तों ये है हमारा अनिनियम हवर्थी सकुलेंट्स और ये मुझे पड़ा है सिक्सटी नाइन रुपीज़ का। काफ़ी अच्छी कंडीशन है इस प्लांट की भी। ये मुझे दो प्लांट मिले हैं, दोनों ही प्लांट्स में रूट्स हैं, सोइल में बिल्कुल भी नमी नहीं है, जिससे कि हमें प्लांट्स अगर मिलते हैं तो हमारे प्लांट्स ख़राब ना हो, प्लांट्स हमें अच्छी सी कंडीशन में मिल सके। इसमें निकला है मेरा ग्रेप्टोवेरिया टिटुबंस ब्लू लोटस प्लांट, जो कि सिक्सटी नाइन रुपीज़ का पड़ा है। और दोस्तों देखने में कितना ज़्यादा खूबसूरत है। कैमरे में ये इतना खूबसूरत नहीं लग रहा है जितना ये रियलिटी में देखने में लग रहा है। और दोस्तों ये है मेरा एचिवेरिया लोटस प्लांट मतलब सैकुलेंट्स। ये मुझे पूरे हंड्रेड रुपीज़ का पड़ा है, लेकिन बहुत ही प्यारा है। अगर मैं किसी और ऐप से लेती हूँ तो ये मुझे तीन सौ चार सौ रुपये का पड़ेगा। यहाँ पे ये मुझे हंड्रेड रुपीज़ का पड़ा है और देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है ये प्लांट। और दोस्तों ये सारे ऐसे सैकुलेंट्स मैंने चूज़ किए हैं जो कि हमारे यहाँ पे समर में भी आराम से सर्वाइव कर जाएंगे। और इनकी एक लीफ से आप तो जानते ही हैं, एक लीफ से भी बहुत ईजिली ग्रो हो जाते हैं। तो आइए दोस्तों जानते हैं हमारा नेक्स्ट प्लांट कौन सा होने वाला है। तो दोस्तों ये है हम ये है हमारा कैलेशिया रिप्रेंस प्लांट और काफ़ी अच्छा मुझे कंडीशन में ये मिला है। ये मिला है मुझे थर्टी रुपीज़ में और बहुत ही प्यारा सा प्लांट है। दोस्तों ये मेरे पास नहीं था और मेरी लिस्ट में ये प्लांट भी काफ़ी समय से था, मैं इसको लेना चाह रही थी। प्लांट को पिंक टर्टल वाइन के नाम से भी आप ले सकते हैं। ये एक छोटी सी कटिंग से भी बहुत ईजिली ग्रो हो जाता है। इसकी हर एक नोड पर रूट्स निकलती हैं, बिल्कुल ये वैसी ही है जैसे हमारी टर्टल वाइन है। और दोस्तों ये मेरे वो सारे प्लांट्स हैं जो मैंने plant Orbit से परचेज़ किए थे और काफ़ी अच्छे ये मुझे प्लांट लगे। और दोस्तों अगर आप भी इन प्लांट्स को परचेज़ करना चाहते हैं तो आप भी इन प्लांट्स को ख़रीद सकते हैं। मैं स्क्रीन पे ये इनका नंबर है, आप चाहे तो कॉल करके आप अपने प्लांट ऑर्डर कर सकते हैं।
उसमें से सारे सैकुलेंट्स निकालने के बाद ये एक स्लिप निकली थी। तो दोस्तों इसमें इन्होंने बताया हुआ है सैकुलेंट्स की केयर हमें किस तरीके से करनी है, कैसे उसे सोइल में हमें लगाना है और कितनी हमें उसे वाटरिंग करनी है। मैं अपने प्लांट्स को सेपरेट करूँगी तो उसकी वीडियो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। आप मेरे साथ ऐसे ही बने रहिएगा। I hope दोस्तों आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलती हूँ फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक पे। बाय।